अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ जो कि आजकल बहुत ही trending में है, लोग इसको खाना बहुत पसंद कर रहे हैं। जी हाँ, मैं momos की बात कर रही हूँ जिनको dumplings भी कहा जाता है। तो ये बेसिकली एक नेपाली फूड है। तो आइए इसको देखते हैं कि कैसे बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमें इसके लिए फ्रेश वेजिटेबल्स चाहिए जिनमें गाजर होगी और कैप्सिकम होगी, शिमला मिर्च और थोड़ी सी बंद गोभी चाहिए। बंद गोभी हमें थोड़ी सी क्वांटिटी में चाहिए, ज़्यादा नहीं डालनी। तो यहाँ पे आप क्वांटिटी देख सकते हैं कि वेजिटेबल्स हमने कितनी कितनी लेनी है। सिर्फ बंद गोभी जो है वो हमने थोड़ी सी ऐड करनी है। अच्छा, उसके बाद फिर हमने यहाँ पे एक चॉपर लिया है, उसमें अनियन ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का प्याज ऐड किया था और उसके बाद फिर हमने जो वेजिटेबल्स कट की थी वो, वो ऐड कर देंगे। इस वेजिटेबल्स को मैंने बारीक कट नहीं किया था क्योंकि चॉप होनी थी। उसके बाद इसमें थोड़ी सी बंद गोभी ऐड करेंगे। बंद गोभी की क्वांटिटी आप देख सकते हैं, तो हम इसमें बंद गोभी ऐड कर देंगे और इसको चॉप कर लेंगे। उसके बाद हमें थोड़ा सा चिकन चाहिए जिसमें मैंने यहाँ पे हाफ ब्रेस्ट पीस को चॉप कर लिया था। तो बोनलेस चिकन चाहिए तो हम यहाँ पे इसको चॉप कर लेंगे। वेजिटेबल्स और चिकन को चॉप करने के बाद अब हम momos के लिए डो बनाएंगे। डो के लिए यहाँ पे मैंने दो कप जो है वो मैदा यूज़ किया है, ऑल पर्पस फ्लावर। तो हम इसको अच्छे तरीके से छान लेंगे। छानने के बाद इसकी एक डो बना लेंगे। Momos के लिए परफेक्ट डो बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे क्योंकि ना इसके लिए हमें तो बहुत सख्त डो चाहिए और ना ही बहुत पतली डो चाहिए। अब डो रेडी हो चुकी है तो इसको अच्छे तरीके से नीट कर लेंगे। नीट करने के बाद इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए इसको ढाँप के रख देंगे। दूसरी तरफ अब हम momos के लिए मिक्सचर प्रिपेयर करेंगे। मिक्सचर प्रिपेयर करने के लिए जो हमने वेजिटेबल्स चॉप की थी वो ऐड करेंगे। देन इसमें हम चिकन मिन्स ऐड कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें अब हम अपने स्पाइसेस ऐड करेंगे। स्पाइसेस की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के मुताबिक एडजस्ट कर लें। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून सॉल्ट ऐड किया था और वन टीस्पून ब्लैक पेपर काली मिर्च ऐड की थी। उसके बाद मैंने इसमें वन टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर ऐड कर दिया था। उसके बाद मैंने इसमें दो टेबलस्पून सिरका ऐड किया था। तो स्पाइसेस आप अपने इस टेस्ट के मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे फिर मैंने सोया सॉस ऐड की थी। सोया सॉस का वन टेबलस्पून जो है वो इनफ है, तो वो ऐड कर देंगे। देन इसमें half teaspoon garlic paste add कर देंगे और इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम डो लेंगे और डो को दरमियान से कट करके इसके छोटे-छोटे से पेड़े बना लेंगे। अब जो हमने पेड़ा बनाया था उसकी हम रोटी बेल लेंगे। रोटी ना थोड़ी मोटी होनी चाहिए और ना ही थोड़ी सी पतली होनी चाहिए, तो हम इसका साइज़ जो है वो दरमियाना रखेंगे। पेड़े को बेलने के बाद यहाँ पे मैंने एक लीड से डो को एक शेप दे दी है। इस तरह फिर इसके एजेस जो होंगे वो हम कट कर लेंगे और ये हमारे पास एक प्रॉपर momos की जो डो होगी वो तैयार हो जाएगी। अब हम मिक्सचर ऐड करेंगे। तो मिक्सचर जो है वो हम ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे वरना momos की शेप नहीं आएगी।
अब इसको momos की शेप देंगे। सबसे पहले तो हमने दोनों एजिस को क्लोज़ कर लेना है, फिलिंग को अच्छे तरीके से सेट कर लेना है और दोनों एजिस को क्लोज़ करके इसको ओवरलैप करना है। ओवरलैप मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह करना है। तो ये देखें, इस तरह हम इसको ओवरलैप करेंगे। दोनों एजिस को हम पकड़ के इस तरह ओवरलैप कर देंगे। इस तरह ये बहुत अच्छी शेप आएगी momos की। Momos की बहुत ही डिफरेंट शेप्स हैं, तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ एक दो शेप्स ही बताऊंगी क्योंकि मेरे लिए वही इजी हैं। तो बेसिकली हमारे पास Momo की यही शेप होती है, तो हम यही बनाएंगे। अब मैं आपको momos की दूसरी शेप बनाना सिखाती हूँ। सबसे पहले हमने फिलिंग ऐड की। फिलिंग ऐड करने के बाद हमने जितने भी आउटर एजेस हैं ना उनको क्लोज़ कर लेना है। इस तरह हम सारे एजेस को पकड़ के क्लोज़ कर देंगे और ये हमारे पास momos की एक और शेप तैयार हो चुकी है। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप जो है वो हमारा इनको स्टीम करना है। यहाँ पे मैं आज आपको steam momos बनाना सिखाऊंगी, तो हम चलिए इनको स्टीम करते हैं। स्टीम करने के लिए सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में ऑयल ऐड किया। ऑयल की क्वांटिटी आप देख सकते हैं, ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं करना। एंड momos are ready. आइए अब इसको हम स्टीम करते हैं। ऑयल अब गर्म हो चुका है, तो अब इसमें एक एक करके हम momos ऐड करेंगे और उनको दोनों साइड से हल्का हल्का सा इसको ब्राउन कर, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस गोल्डन ब्राउन करेंगे। जब दोनों साइड से इक्वली फ्राई हो जाएं तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके फ़ौरन इसको लिड से कवर कर देंगे ताकि ये स्टीम हो जाए। यहाँ पे Momos स्टीम हो चुके थे, तो अब हम इसकी सॉस बनाते हैं। सॉस बनाने के लिए सबसे पहले हमें ग्रीन चिली चाहिए, सब्ज़ मिर्च ऐड करेंगे। देन उसमें चुटकी भर नमक ऐड कर देंगे। देन इसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी ब्लैक पेपर ऐड करके इसको मिक्स कर लेंगे। चिली सॉस भी आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हॉट ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल ऐड करने के बाद इसमें dumplings को मिक्स कर देंगे। And that's the final look. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, वीडियो पे कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। बेल का आइकन प्रेस करना मत भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें न्यू रेसिपी के। इसके अलावा मुझे इंस्टा और फेसबुक पे भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।